हेलो ट्रेडर्स, शुरुआत करते हैं रिसेंट लो सेवन फाइव वन टू से। यहाँ से अगर बाउंस की पर्सनालिटी देखें तो हमें एक इम्पल्सिव वेव होता हुआ नजर आ रहा है। यहाँ से अगर वेव काउंट की बात करें तो वेव वन और टू कंप्लीट हो चुके हैं। वेव थ्री यहाँ पे मेरे ख्याल से एट सेवन फोर एट पे पूरा हो चुका है और वेव फोर जो है या तो फिर यहाँ पे पूरा हो चुका है या फिर एक बार इसके नीचे आके यहाँ पे इस रेंज में जो यहाँ पे रिट्रेसमेंट रेंज दिया हुआ है उस रेंज में पूरा हो सकता है। ओवरऑल देखें तो यहाँ पे वेव फोर पूरा हो या तो फिर यहाँ पे पूरा हो चुका है, यहाँ से जो बाउंस है वो इस रेंज में आ सकता है। ये वेव फाइव के लिए मैंने प्रोजेक्शन यहाँ अभी के लिए अगर हम यहाँ पे वेव फोर को पूरा माने तो अभी के लिए प्रोजेक्शन जो है एट नाइन टू सिक्स जो कि मिनिमम टारगेट हो सकता है वेव फाइव के लिए, और मैक्सिमम प्रोजेक्शन आ रहा है नाइन टू वन सेवन। तो इस रेंज में जो है ये एक पूरा इम्पल्सिव वेव पूरा हो सकता है वन टू थ्री फोर और फाइव। और इस रेंज में आने के बाद इस वेव फाइव का पूरा internal one two three four five पूरा होने के बाद यहाँ से हमें इस पूरे इम्पल्स का रिट्रेसमेंट देखने को मिल सक, मिल सकता है। अभी के लिए हम initially twenty three to thirty eight percent retracement यहाँ से मान के चल सकते हैं, लेकिन यहाँ पे ये वेव फाइव पूरा होने के बाद ही हमें उसके बारे में सोचना चाहिए। अभी के लिए हम अगर बात करें तो यहाँ से जो है इमीडिएट टारगेट रेंज है निफ्टी के लिए ये, और यहाँ से फिर से एक रिट्रेसमेंट पूरे इम्पल्स का हमें देखने को मिल सकता है। इसके आगे के जो वेव काउंट है तो उसको मैं हो सके तो सैटरडे आप लोगों के साथ शेयर करूंगा। अभी के लिए फ्राइडे के लिए बस इतना ही। वीडियो को ध्यान से देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया, धन्यवाद।